अस्सलाम वालेकुम। Good to have you at Urdu AudioBooks. हाजिर खिदमत है Nemrah Ahmad का novel Haalim Episode 60। एक हफ्ते बाद। Haalim का बंगला सुबह की चमकीली रोशनी में नहाया खड़ा था। रात बारिश खूब बरसी थी और इसीलिए घास अभी तक गीला था। प्रोसिक्यूटर साहब ने सराहती नज़रों से उस खूबसूरत बंगले को देखा और फिर घंटी पे हाथ रख दिया। दरवाज़ा चंद लम्हे बाद ही खुल गया। बाहर आने वाली लड़की तस्वीरों से ज़्यादा खूबसूरत थी। उसने गुलाबी रंग का बाजोक रंग पहना था और कंधे पे स्टोल डाल रखी थी। सुनहरे बाल घुंघरियाले करके चेहरे के एक तरफ पड़े थे। मोतियों की लड़ी गर्दन से चिपकी थी और चेहरे पे हल्का फुल्का सा मेकअप नज़र आता था। उंगली में बेशकीमत सुर्ख आंसू वाली अंगूठी दमक रही थी। आइए अंदर आइए, वो खुश दिली से मुस्कुरा के कहती उनको अंदर ले आई। उम्मीद है मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया होगा। अहमद निज़ाम चारों अतराफ़ का बगौर जायज़ा लेते उसके पीछे आए। अंदर बड़ा सा लाउंज था जिसके एक तरफ जीना ऊपर जाता दिखाई दे रहा था और दूसरी जानिब ओपन किचन था। अरे नहीं, मैं बस मुतजस्सिस हूँ कि आपको मुझसे मिलने की नौबत क्यों पेश आई। वो ख़ुद बड़े सोफे पे टांग पे टांग जमा के बैठ गई। तो सामने बैठते हुए अहमद निज़ाम ने देखा वो कोहनी सोफे के हथ पे जमाए उंगली पे घुंघरियाली लट लपेटने लगी थी। उसके अंदाज में कुछ शाहाना सा था जो आम लड़कियों से मुख्तलिफ था। आप पब्लिक पर्सनैलिटी बनती जा रही हैं चैतालिया। कुछ सवाल मेरे जहन में उठ रहे थे जिनका जवाब देने के लिए आपको जहमत देना चाहता था। तो आप मुझे बुला लेते ना। मैंने आपके घर की बड़ी तारीफ़ सुनी थी, अपनी आंखों से देखना चाहता था। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत घर है। कितने का लिया था? सोफे पे बैठी लड़की मुस्कुराई। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो मैं घर के कागजात ले आती हूँ। पिछला पूरा महीना मैं सियासी कामों में पड़ी रही तो ठीक से सफाई भी नहीं करवा सकी। नहीं, मैं दिल से तारीफ़ कर रहा था। कन्फ्यूशस कहता था कि किसी इंसान का घर देख के मैं उसके बारे में बता सकता हूँ कि वो कैसा आदमी है। आप कन्फ्यूशस जैसे हैं क्या? वो हल्के से हंस दिए। अरे नहीं, मगर मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है।
मैं एक पेंटर हूँ, अपनी पेंटिंग्स ऑनलाइन बेचती हूँ, उससे मैंने ये सब बनाया है। मेरे पास सारा मनी ट्रेल, बैंक डॉक्यूमेंट्स और टैक्स रिटर्न मौजूद हैं। वो सब मैंने देखे हैं चैतालिया। लेकिन अक्सर मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले भी इसी तरह अपने ब्लैक पैसे को वाइट करते हैं। फर्जी पेंटिंग्स, फर्जी सेल्स। मैं मनी लॉन्ड्रर नहीं हूँ। तो आप क्या हैं? इस सवाल पे वो हल्का सा हंसी। मैं मैं तालिया हूँ। और तालिया साहिबा, मुझे ये बात अजीब लगती है कि एक मसरूफ़ सोशलाइट और पेंटर जिसके पास इतनी दौलत है, वो किसी रेस्टोरेंट में बतौर वेट्रेस काम करे। वो गौर से उसका चेहरा देख के बोला। तालिया ने ताज्जुब से अबरू उठाया। आप ये समझते हैं कि मैं कहीं वेट्रेस बन के काम करती रही हूँ? आप इस बात से इनकारी हैं? लड़की ने अफसोस से सर हिलाया। आपके इन्वेस्टिगेटर ने मेरे बारे में नामुकम्मल मालूमात दी हैं आपको। यानी आप इनकार कर रही हैं कि आप वेट्रेस बन के, सिर्फ वेट्रेस? मैं तो स्वीपर भी रही हूँ, लॉन्ड्री भी की है, लाइब्रेरियन भी थी, एक जगह तो मैं जिम्नास्टिक भी करती थी, एक चिड़ियाघर में परिंदे को खाना खिलाने का काम भी किया है, चंद एक लोगों के घर में कुक भी रही हूँ और किसी की हाउस कीपर भी थी। एक दफ़ा मैं स्विमिंग टीचर भी बनी थी और एक दफ़ा राइफल शूटिंग कोच। मैं आपको उन लोगों के नाम दे देती हूँ जहाँ मैंने काम किया है, आप उनसे पूछ सकते हैं। प्रोसिक्यूटर अहमद निज़ाम को इस जवाब की तवक्का नहीं थी। वो बिल्कुल लाजवाब से हो गए थे। तो आपने इतनी दौलत होने के बावजूद ये सब काम क्यों किए? पहले आप मुझे ये बताएं प्रोसिक्यूटर साहब। वो आगे को हुई और सामने बैठे शख्स की आंखों में झांका। कानून में कहाँ लिखा है कि इतनी सारी जॉब्स करना जुर्म है? मैंने तो हर जगह अपना नाम तालिया ही बताया, मैंने किसी से गलत बयानी भी नहीं की, तो फिर मसला क्या है? प्रोसिक्यूटर साहब अब पुतलियां से कोड़े उसे देख रहे थे। बिल्कुल ये जुर्म नहीं है, लेकिन ये अजीब है, आप ऐसा क्यों करती हैं? अरे वाह, इतने सालों में किसी ने मुझसे ये सवाल पूछा है। वो चहक उठी, फिर खड़ी हुई और किचन तक गई। कैबिनेट खोल के एक किताब निकाली और वापस आके उसके सामने मेज़ पे रखी और अपनी जगह पे बैठी।
ये किताब पढ़ी है आपने? उन्होंने नज़रें झुका के देखा। बंगा राया मलायो। जी हाँ, स्कूल में पढ़ी थी। क्या आपको सुनहरे बालों वाली शहजादी ताशा का हुलिया याद है? बादामी शक्ल की आँखें, सुतवा नाक, उभरी हुई गाल की हड्डी और बैजवी फेस कट। अब मुझे देखें और बताएँ कि क्या आप रीइंकार्नेशन पे यकीन रखते हैं? अहमद निज़ाम ने ताज्जुब से अबरू उचकाए। सात जन्मों पे? हरगिज़ नहीं, मैं मुसलमान हूँ। मगर मुझे लगता है कि मैं शहजादी ताशा का दूसरा जन्म हूँ। Malaka सल्तनत की शहजादी ताशा। आपको लगता है कि आप वो हैं? हम्म लड़की ने पलकें झपकाईं। सिर्फ वही कर सकती थी ये सारे काम। खाना पकाना, सिलाई कढ़ाई, जंगी उमूर और फिर वो सुल्तान की मुशीर भी मुकर्रर हुई थी। अब मुझे देखें, क्या मैं ये सब नहीं कर सकती? क्या मैंने वान Fateh को इलेक्शन नहीं जितवाया? प्रोसिक्यूटर साहब गौर से उसे देखने लगे। क्या वो लड़की किसी ऑब्सेस्ड किस्म की साइकोपैथ होने की अदाकारी कर रही थी? क्या वो वाकई साइकोपैथ थी? फैसला करना मुश्किल था। मेरा हर अमल शहजादी ताशा के अमाल का मिरर इमेज है। मैं सच्चे ख्वाब भी देखती हूँ और उन जगहों पे जाके काम करती हूँ जहाँ से मुझे इंस्पिरेशन मिलती है। फिर मैं पेंटिंग्स बनाती हूँ। बज़ाहिर मैं एक आर्टिस्ट हूँ सर, लेकिन आपने पूछा है तो बता रही हूँ कि अपने नज़दीक मैं शहजादी ताशा की रीइंकार्नेशन हूँ। फिर उसने टेक लगा ली और मुस्कुरा कर पूछा, कुछ और जानना है आपने? हम्म, बस इतना बहुत है। उम्मीद है आपने सारे सवालात के जवाबात सच बताए होंगे। मैंने सब सच कहा है सर, वो मुस्कुराई। बस एक आखिरी सवाल। वो उठे और पूछने लगे, आपने कोई मेड वगैरह नहीं रखी? आपके घर का काम कौन करता है? सवाल कदरे गैर मुतवक्का था। तालिया ज़रा सा चौंकी। मैं खुद करती हूँ, सफाई, डस्टिंग, सब कुछ। ओके। वो खुले दिल से मुस्कुराए और जाने के लिए इजाज़त चाही। तालिया ने उन्हें नहीं रोका, बस घूंघरियाली लट उंगली पे लपेटती सोचती नज़रों से उन्हें जाते देखती रही। बाहर अपनी कार में वो बैठे ही थे कि फ्रंट सीट पर बैठे इन्वेस्टिगेटर ने बेचैनी से पूछा, कैसी रही मुलाकात?
लड़की ने अच्छी कहानी बनाई। खुद को ऑब्सेस्ड किस्म की साइकोपैथ ज़ाहिर किया। इंस्पिरेशन लेने के लिए वो ये जॉब्स करती थी और उसको तमाम कवानीन का भी इल्म था कि अमीर हो के जॉब करना जुर्म हो ही नहीं सकता। उसने कोई जॉब नहीं छुपाई। पेपर वर्क भी उसके पास है। हमने उसके टैक्स रिटर्न वगैरह भी देख रखे हैं। बज़ाहिर वो क्लीन है। तो आप मुस्कुरा क्यों रहे हैं? वो गौर से प्रोसिक्यूटर के चेहरे की मुस्कुराती लकीरों को देख रहा था। उसके जो पेपर्स हमने निकलवाए थे उसमें दर्ज था कि उसकी कोई नौकरानी नहीं है। तो उसने भी यही कहा कि वो घर का काम खुद करती है और वो सच कह रही थी। वो हनूज मुस्कुराए जा रहे थे। अक्सर लोग घर का काम खुद करते हैं, सर। और इसीलिए वो पिछला पूरा महीना घर से ला ताल्लुक़ और वान Fateh की मुहिम में इतनी मसरूफ़ रही कि उसने घर की सफ़ाई पे तवज्जो नहीं दी। इन्वेस्टिगेटर ने मुँह बनाया। क्या उसका फर्नीचर इतना मैला था जो आप ख़वातीन की तरह नुक्स निकाल रहे हैं? हम्म सिर्फ़ दीवारें, वो साफ़ नहीं थीं और उन पे फ्रेम मार्क्स थे। दिन की रोशनी में वो साफ़ नज़र आते हैं। वो उनकी आदी होगी इसलिए उसे एहसास नहीं हुआ कि खाली दीवारों पर बड़ी बड़ी पेंटिंग्स के डस्ट मार्क्स हैं। मतलब? जब कोई पेंटिंग दीवार पे आवेज़ां की जाती है तो वो चौकोर हिस्सा गर्द से बच जाता है। उसकी दीवार पे जगह जगह चौखटे बने थे, जिनके अंदर दीवार का पेंट चमक रहा था। यकीनन उसने चंद हफ़्ते कबल अपने घर से बहुत सी पेंटिंग्स उतारी हैं, मगर दीवारों पे झाड़ू फेरने का ख्याल उसे नहीं आया। दीवारों पे भी झाड़ू फेरा जाता है? इन्वेस्टिगेटर ने झुरझुरी ली। अगर तुम्हारी बीवी मेरी बीवी जैसी सफ़ाई पसंद होती तो वो तुम्हें बताती कि बाल भी शैम्पू किए जाते हैं और परफ्यूम भी लगाया जाता है। वो नाक से कोड़ के कार स्टार्ट करने लगे। चोट उसके रफ हुलिये पे थी। वो शर्मिंदा हो गया। बहरहाल इस सब का क्या नतीजा निकला? हो सकता है उसने यूँ ही पेंटिंग्स उतार दी हों। ये भी जुर्म नहीं है। एक लड़की जो मुख्तलिफ़ हुलिये अपनाती रहती हो और जिसे आर्ट की सारी समझ हो, वो अपने घर में लगी बहुत सी पेंटिंग्स एकदम से गायब कर दे तो वो सिर्फ़ एक चीज़ हो सकती है। कार सड़क पे डालते हुए वो संजीदगी से बोले थे, आर्ट थीफ। इन्वेस्टिगेटर की रीढ़ की हड्डी में सनसनीखेज लहर दौड़ गई थी।
Haalim के बंगले का लॉन सुबह की बारिश के बाद से निखरा निखरा सा लग रहा था। आज वक्फे वक्फे से बारिश हो रही थी और स्याह बादलों ने आसमान पे ऐसे बसेरा किया हुआ था कि दोपहर बारिश होने के बावजूद शाम सी लगती थी। तालिया ने अपने लाउंज की सारी खिड़कियाँ खोल रखी थीं, बत्तियाँ बुझी थीं और उसी कुदरती रोशनी में उन तीनों ने दोपहर का खाना खाया था। अब वो लाउंज में टीवी के सामने बैठे थे। तीनों की कुर्सियाँ बराबर रखी थीं और तीनों के हाथों में डिज़र्ट से भरे प्याले थे। एडम जितना उदास था, तालिया उतनी ही खुश थी। दातिन अलबत्ता हमेशा की तरह अपने हाल से मुतमईन थी। अब तुम कब तक ऑफिस नहीं जाओगी? दातिन ने झुक के पर्स से दवा की डब्बी निकालते हुए पूछा। भाई हम इलेक्शन जीते हैं इतनी मेहनत के बाद। ये पूरा हफ्ता Fateh साहब और असरा बेगम ने मुबारकबादी पार्टीज में गुजार दिया है। अगला हफ्ता भी ऐसे ही गुजरेगा, इसलिए मैंने पंद्रह दिन की छुट्टी ले ली थी। ये तुम किस चीज़ की दवा ले रही हो? उसको गोलियां फांकते देख के चौंकी। ये एंटी डिप्रेशन है मादाम, जो मेरी उम्र में आके लेनी पड़ती हैं। दातिन पदूका लापरवाही से बोली और टीवी को देखने लगी। हम्म, मेरे बापा तो नहीं लेते थे, वान Fateh तो नहीं लेते, हर किसी को नहीं लेनी पड़ती, मगर जो लोग वोट नहीं देते उनको तो डिप्रेशन तो होगा ना। सर झटक के सामने देखने लगी। दफतन एडम पे नज़र पड़ी तो गहरी सांस ली। तुम क्या मजनू बने बैठे हो, अब बस कर दो अफसोस करना, हम साइमन फॉस्टर से डील कर लेंगे। मुझे इस तरह उनको वो चीज़ें देनी ही नहीं चाहिए थीं। एडम अभी तक अफसोस कर रहा था। उसका डिज़र्ट पिघल पिघल रहा था और वो बेतवज्जोही से अंदर चम्मच चला रहा था। बस कर दो खुद को इल्ज़ाम देना एडम। दातिन ने बुरा सा मुंह बनाया। मैंने तुम्हें उस सहाफ़ी से मिलवाया था। मैं तो खुद को नहीं मलामत कर रही, तुम भी दिल छोटा ना करो। हालांकि जो लोग वोट नहीं डालते उन्हें खुद को मलामत करना चाहिए। तालिया उस दिन से उस पे बात बात पे चोट करती थी, मगर दातिन बुरा माने बगैर मुस्कुराती रहती। हाँ, तुम वोट डालने वालों को भी जल्द आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा। मगर एडम मुंह लटकाए बैठा रहा। कोई भी चीज़ उसके दिल को तसल्ली नहीं दे सकती थी। तालिया और दातिन ने एक दूसरे को देखा और फिर तालिया बच्चों को पुचकारने वाले अंदाज में गोया हुई। देखो एडम, फिल वक्त तुम्हें खुश होना चाहिए। वान Fateh इलेक्शन जीत गए हैं, उनके ख्वाब पूरे होने जा रहे हैं। अब हम हुकूमती पार्टी में होंगे, हम साइमन जैसे स्कैमर्स का रास्ता रोक सकेंगे। एडम ने नज़रें उठा के उसे देखा।
मैं खुश हूँ चैतालिया, मगर अगर मगर कुछ नहीं। आज हम सब बाहर डिनर करते हैं और सेलिब्रेट करते हैं। उफ, मैं इतनी खुश हूँ कि बता नहीं सकती। वो गोया झूम झूम जाना चाहती थी। मुझे आखिरी लम्हे तक धड़का लगा था कि हम हार जाएँगे, मगर हम नहीं हारे। सच की जीत हुई। सब इतना अच्छा जा रहा है, तुम अब तो उदास ना हो। वो बहुत उम्मीद, बहुत खुशी से कह रही थी जब दातिन ने टोका। वो तुम्हारा वान Fateh आ रहा है टीवी पे। तालिया ने मुस्कुरा के स्क्रीन को देखा और आवाज़ ऊँची की। चेयरमैन वान Fateh कहो, मगर ओह सॉरी, तुमने तो वोट ही नहीं डाला था। मगर दातिन ने जवाब नहीं दिया। वो आगे होके गौर से स्क्रीन पे चलती खबर देखने लगी। ताज़ा इत्तलात के मुताबिक बारिसन नेशनल के नए चेयरमैन वान Fateh ने अपनी पार्टी में एल ए पी के इत्तेहाद को खुशामदीद कहा है। अभी अभी एल ए पी की मरकज़ी क़यादत की वान Fateh से बी एन के हेडक्वार्टर्स में मुलाकात हुई है, जिसमें उन्होंने बी एन में बाकायदा शमूलियत का ऐलान कर दिया है। वाज़ेह रहे कि एल ए पी के मरकज़ी कायदीन में अमीर उद्दीन बदावी, गैग चांग और हशाम जर्जीस भी शामिल हैं, जिन पे करप्शन के बड़े बड़े मुकदमात दर्ज हैं और जो कुछ अरसा पहले तक वज़ीर आज़म सूफिया रहमान के साथ थे और इसी वजह से वो करप्शन मुकदमात का सामना करने से बचे रहे थे। नाजरीन को याद करवाते चलें कि अभी चंद दिन पहले वान Fateh ने सूफिया रहमान से एक गैर रस्मी मुबाहिसे के दौरान कौम से वादा किया था कि वो बुरी शोहरत वाले करप्ट सियासतदानों को कभी भी पार्टी में शामिल नहीं करेंगे। लेकिन हांगकांग पेपर्स के बाद सूफिया रहमान की कमज़ोर होती पोजीशन और ताज़ा ताज़ा मिली चेयरमैन की सीट ने वान Fateh को उनका पहला वादा तोड़ने पर मजबूर कर दिया है। न्यूज़ कास्टर बुलंद आवाज़ में मुस्कुराते हुए पढ़ रही थी और Haalim के बंगले में सन्नाटा छा गया था। ये ये गलत खबर है शायद। तालिया की आँखें स्क्रीन पे जमी थीं। चैतालिया वो तस्वीरें दिखा रहे हैं। वान Fateh उन लोगों से हाथ मिला रहे हैं। ये तो वाकई हशाम जर्जीस है, बदनाम ज़माना हशाम जर्जीस। एडम की आवाज़ किसी कुएँ से आती सुनाई दी, मगर तालिया ने सख्ती से नफ़ी में सर हिला दिया। मीडिया बातों को बढ़ा देता है, मगर ये मिले चैनल नहीं है, ये बैनुल अक़वामी चैनल है और ये बीएन का ऑफिस ही लग रहा है मुझे। मगर वान Fateh ने तो वादा किया था कि। एडम दंग था और उसी पल दातिन का कहकहा सारे में गूंजा। तालिया ने गर्दन मोड़ के उसे देखा। वो गर्दन पीछे फेंक के हंसती जा रही थी।
उसने बदिक्कत चेहरा सीधा करके हंसते हुए उन्हें देखा। हाँ भाई, वोट डालने वालों, बन गया तुम्हारा बेहतर Malaysia. कर दिए वान Fateh ने सारे वादे पूरे। एडम हक्का बक्का सा स्क्रीन को देख रहा था और तालिया, उसकी नज़रें तस्वीरों में दिखाई देते Fateh के हाथों पे जमी थीं, जो जिरजीज जैसे बदनाम ज़माना आदमी के हाथ से मुसाफा कर रहे थे। दातिन हंसती जा रही थी। तुम दोनों अभी तक नहीं समझे? अरे ये सब एक कॉन था। इलेक्शन सबसे बड़ा कॉन गेम होता है। तुम वोटर्स को लगा कि वोट डालना तुम्हारा आइडिया था, तुम अपनी मर्जी से वोट डाल रहे थे। नहीं बेवकूफ़ों, अगर वोट से तब्दीली आनी होती तो ये लोग इलेक्शन को ख़त्म कर चुके होते। ये सारे सियासतदान con artist हैं, स्कैमर्स हैं। इन्होंने तुम्हारे साथ कॉन्फिडेंस गेम खेला है। तुम्हें सबसे ज़्यादा एतमाद किस चीज़ पे था? अपने ख्वाबों के पूरा होने पे? उन्होंने तुम्हारे लालच को इस्तेमाल किया। तुमने वोट खुद नहीं डाला, उन्होंने तुमसे डलवाया है। और हर कॉन के आखिर में एक अच्छे कॉन मैन की तरह ये सियासतदान की एग्ज़िट थी। ऐसी एग्ज़िट जिसके बाद टारगेट कुछ नहीं कर सकता। वो हाथ मलता रहता है और उसे तब एहसास होता है कि वो बेवकूफ़ बन गया, क्योंकि सियासतदान ने डील कर ली। उसे अगला इलेक्शन जीतने के लिए हशाम जर्जीस जैसे लोगों का साथ और पैसा चाहिए, एडम और तालिया जैसे लोगों के ख्वाब नहीं। फिर वो झुकी और बोतल से दो गोलियां निकाल के उनके सामने मेज़ पे रखी। तुम दोनों को इस वक्त इनकी ज़रूरत है। और एक दफ़ा फिर से हंसने लगी। उन्होंने Malaka में भी यही किया था। उन्होंने मुराद राजा के साथ डील कर ली थी। एडम खोया खोया सा बोला। तालिया एकदम उठी, कार की चाबी उठाई और दरवाजे की तरफ लपकी। उसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। एडम पीछे जाने लगा तो दातिन ने उसे रोका। उसे अपने लीडर से खुद बात करने दो। आंखों की पट्टी और चेहरे के नकाब को उतरने दो। वो अपने लीडर की हार और जीत दोनों के लिए तैयार थी, लेकिन किसी को चाहिए कि वो अपने वोटर्स को तीसरे मंजरनामे के लिए भी तैयार कर दिया करे। वो आहिस्ता से बोली, अगर लीडर जीत के भी उसूल हार दे तो फिर क्या करना चाहिए? वो इसके लिए तैयार नहीं थी। एडम आहिस्ता से वापस बैठा। वो बिल्कुल गुम सुम सा हो गया था। चेयरमैन का ऑफिस उनके पुराने ऑफिस से ऊपर वाले फ्लोर पे था। उसके बाहर एक छोटा सा ऑफिस सेक्रेटरी का भी बना हुआ था जो उस वक्त खाली था। तालिया की छुट्टी के पेश नज़र उधर आजकल Fateh का बॉडी मैन बैठता था। चेयरमैन ऑफिस अंदर से बेहद वसी और पुरतआयुश था।
उसकी मरकज़ी कुर्सी ऊँची और सब्ज़ रंग की थी। Fateh बिन रामजल उसी कुर्सी पे बैठा मेज़ पे रखी फ़ाइल देख रहा था जब दरवाज़ा खुला और तालिया अंदर दाखिल हुई। वो सादा फ्रॉक पे गर्दन में स्टोल की बुक्कल मारे, बालों की रफ सी पोनी बनाए गुलाबी तमतमाते चेहरे के साथ खड़ी थी। Fateh ने कॉफ़ी का घूंट भरते हुए उसे देखा और मुस्कुराया। आओ ताशा, ये लड़का बिल्कुल अच्छी कॉफ़ी नहीं बनाता। शुक्र है तुमने अपनी छुट्टी ख़त्म की। वो लब भींचे उसके करीब आ खड़ी हुई। नज़रें उसके चेहरे पे गड़ी थीं। मैंने अभी अभी न्यूज़ देखी। आपने एल ए पी से इत्तेहाद कर लिया? ये कब हुआ? उसका लहजा अजीब सा था। हाँ वो। Fateh ने फ़ाइल का सफ़ा पलटाया और ऐनक उतार के रखी। उनके साथ इत्तेहाद ज़रूरी था। इलेक्शन में सिर्फ़ एक साल पड़ा है और सबा की रियासत समेत बहुत सी जगहों पे हम उनके बगैर जीत ही नहीं सकते। आपने एल ए पी से इत्तेहाद कर लिया? वो बेयकीनी से पूछ रही थी। हशाम जर्जीस जैसे करप्ट लोगों से? रिलैक्स, इतनी परेशान ना हो। पार्टी के पास पैसे नहीं हैं और हमें उनकी हिमायत चाहिए। वो संजीदगी से उसे देख के बोला, जैसे तुमने अशर के पैसों से मेरे इलेक्शन को फंड किया था, इसी तरह हम उनके पैसों से बीएन के इलेक्शन को फंड्स करेंगे। अशर इंतहाई खबीस आदमी है, लेकिन उसने करप्शन करके दौलत नहीं बनाई, सर। रिश्वत खाता है, मनी लॉन्ड्रिंग भी करता है, लेकिन उसने आवाम का पैसा, टैक्स का पैसा कभी नहीं खाया क्योंकि वो अवामी ओहदे पे नहीं रहा। और Talia Murad ने कभी लोगों से वादा नहीं किया था कि वो अशर से मदद नहीं मांगेगी। वो गुस्से में कह रही थी। आपने स्टेज पे खड़े होके लोगों को गवाह बना के कहा था कि आप ऐसे लोगों के साथ नहीं बैठेंगे और आपने उन्हें ही पार्टी में शामिल कर लिया। Fateh ने गहरी सांस लेकर टेक लगाई। अच्छा, अगर मैं ऐसे लोगों को ना लूँ तो क्या करूँ? इलेक्शन हार जाऊँ, सारी उम्र अपोजिशन में बैठूं? तुम्हारे ख्याल में वज़ीर आज़म का इलेक्शन जीतने के लिए ये ना करूँ तो क्या करूँ? मेरा ख्याल जो भी हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता Fateh साहब। वो हथेलियाँ मेज़ पे रखे झुक के गुर्राई थी। आपके ख्यालात से फ़र्क पड़ता है। आपने वहाँ खड़े होकर सूफिया रहमान की बात को रद्द किया था। आपने वादा किया था, मगर आप आप वही कर रहे हैं जो सूफिया रहमान करती आई हैं। हशाम जिरजीस जैसे लोग करप्ट लोग हैं सर। अव्वल तो उस पर कोई करप्शन अभी तक साबित नहीं हुई। दूसरी बात, तालिया ने ज़ोर से बंद मुट्ठी मेज़ पे रखी। अब आप उसको डिफेंड भी करेंगे? वो बेयकीनी से दबा दबा सा चिल्लाई। क्या कुर्सी और इख्तिदार ऐसे इंसान को बदल देती है? हम सब जानते हैं कि वो करप्ट है। आपने वादा किया था कि आप किसी बुरी शोहरत वाले को पार्टी में नहीं लेंगे।
वो एक कैंपेन प्रॉमिस था। वो गुस्से से सीट से उठा और गुर्रा के बोला। तालिया के कंधे ढलक सीधी खड़ी हुई और ताज्जुब से उसका चेहरा देखा। जब आप वो वादा कर रहे थे तो आपको मालूम था कि आप इसे पूरा नहीं कर सकते। फिर आपने वो वादा क्यों किया? आप लोगों को क्या जवाब देंगे? लोग एक हफ्ते में भूल जाया करते हैं, लोगों को हर बात समझ नहीं आती। उसने गुस्से से हाथ झुला के कहा, कारकुन कारकुन होता है और चेयरमैन चेयरमैन। मैं इस सीट पे इसलिए हूँ क्योंकि मुझे मालूम है इस सांप सीढ़ी के खेल को कैसे खेलना है। कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं। तो फिर मुझे क्यों बुरा भला कहा था जब मैं अबुल खैर के पैसे लाई थी आपको छुड़वाने के लिए? वो ज़ोर से चिल्लाई। फिर मुझे क्यों कहा था कि मैं झूठी हूँ, con artist हूँ, चोर हूँ? मुझे क्यों कहा था कि मुझे खुद को बदलना है? अगर आपने उन चोरों के साथ मिल ही जाना था तो मुझे क्यों सच बोलना सिखाया था? मुझे क्यों उसूल और अखलाकियात सिखाए थे? मैंने अपनी ज़िंदगी तबाह कर दी आपकी इस इस जॉब में। मेरे पीछे प्रोसिक्यूटर्स पड़ गए सिर्फ इसलिए कि मैं आप पे यकीन करती आई, और आखिर में आपने वही किया जो आपने Malaka में किया था। आपने वहाँ भी मेरे बाप से डील की थी और आपको वहाँ भी मालूम था कि वो संदूक ग़ुलामों को नहीं देने। आपने शुरू से उन्हें मुराद राजा को वापस करने की प्लानिंग की थी। आप मेरे जैसे लोगों को स्कैमर्स कहते थे, तो आप आप खुद क्या हैं? आप सियासतदान क्या हैं? सदमे और गुस्से से बोलते हुए उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। केयरफुल! Fateh ने हाथ उठा के सख्ती से उसे रोका। तुम मुझे ठीक नहीं लग रही हो, इसलिए पता नहीं क्या बोले जा रही हो। यहाँ मुझ पे चिल्लाने के बजाय घर जाओ और आराम करो। ओह, यानी अगर मैं यहाँ आप पे चिल्लाऊंगी तो आप मुझे नौकरी से फायर कर देंगे? वो गुस्से से बोली। ताशा, तुम वाकई चेयरमैन साहब? उसने फिर से मेज़ पे हाथ मारा और उसकी आंखों में देख के चबा चबा के बोली, मेरा नाम तालिया है, मैं मुराद राजा की बेटी हूँ, अपने मैं अपने बाप की शहजादी हूँ, और आप आप वांगली के ग़ुलाम हैं। मैं समझी थी मैंने आपको आज़ाद इंसान बना दिया था, मगर आप अब भी ग़ुलाम ही हैं। आप क्या फ़ायर करेंगे मुझे? मैं आपको फ़ायर करती हूँ अपने बॉस के ओहदे से, मैं आपको फ़ायर करती हूँ अपने चेयरमैन की कुर्सी से, मैं आपको फ़ायर करती हूँ अपने लीडर के मकाम से। आप आज से मेरे लीडर नहीं हैं। आपने एक कौन वुमन को कौन करके गलती की है और अब मैं आपको वज़ीर आज़म नहीं बनने दूंगी। मेरा नाम याद रखिएगा, मैं ताशा नहीं हूँ, मैं तालिया बिनते मुराद राजा हूँ। वो उस पर गुर्राते हुए आगे बढ़ी और मलिका के से अंदाज में हाथ मार के उसकी मेज़ से चीज़ें गिरा दी। वो माथे पे बल लिए खड़ा उसे देखता रहा, कुछ कहा नहीं, जब्त कर गया। वो मुड़ी और तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गई। उसकी आंखें आंसुओं से भरी थीं।
वो काफ़ी देर तक वापस नहीं आई तो एडम उठ के लाउंज में दाएं बाएं टहलने लगा। वो फ़ोन लेकर नहीं गई थी, इसलिए उससे राब्ता भी नहीं हो पा रहा था। पता नहीं वो कहाँ होगी, ठीक भी होंगी या नहीं। ओ हीरो, ये मत समझो कि वो खुद को ट्रेन के नीचे दे देगी। वो तालिया है, उस सियासतदान को खरी खरी सुना के उसकी एक आध चीज़ तोड़ के ही आएगी। दातिन अब सोफे पे बैठी किसी दूसरी किस्म का डिज़र्ट खा रही थी। इस सारी सूरत हाल से सबसे ज़्यादा खुश वो ही थी। एडम ने रुक के खफकी से उसे देखा। ये कोई अच्छी बात होगी क्या? मेरा कोई कसूर नहीं है इसमें। तुम लोगों ने उसे वोट दे के बनाया था चेयरमैन, अब खुद भुगतो। और चॉकलेट से भरा चम्मच मुंह में रखा। वो फिर बेचैनी से टहलने लगा। वो क्या कहेंगी उनसे? उसे सौ तरीक़े आते हैं इन बादशाहों से बात करने के। सुल्तान मुर्शिद शाह को उसके सवालों ने लाजवाब कर दिया था ना। बंदा हारा Fateh क्या चीज़ है? वो अब चम्मच से प्याले में रखा वेफर तोड़ रही थी। हम्म, वाकई। एडम कमर पे हाथ बांधे फिर से टहलने लगा। दफतन वो रुका और अचंभे से दातिन को देखा। कौन से सवाल? हम्म, वो मगन से खा रही थी। चैतालिया के कौन से सवालात ने मुर्सिल शाह को लाजवाब कर दिया था? दातिन ने उसे घूर के देखा। वो शहजादी ताशा के साथ सवाल जो उसने मुरसिल शाह के सामने रखे थे, शादी की शर्त के तौर पे। खुद लिखी थी तुमने बंगा राया मलायो, खुद ही भूल गए हो? एडम उलझ के उसे देखने लगा। शहजादी ताशा ने तो कोई सवाल नहीं रखा था, वो तो बस गायब हो गई थी। अरे यार, वो रखी है बंगा राया मलायो। किचन की मेज़ की तरफ इशारा किया। हमने तो बचपन में इम्तिहान के लिए इन सवालात का रट्टा भी लगाया था और तुम्हें खुद नहीं याद। बुरा सा मुंह बना के वो खाने लगी। एडम बिजली की सी तेज़ी से मेज़ तक गया और किताब उठाई, फिर जल्दी से फहरिस्त खोली। कौन से बाब में थे वो सवालात जो? उसका सवाल अधूरा रह गया। अबवाब की फहरिस्त पे फिरती उंगली ठहर गई। फहरिस्त में पंद्रह अबवाब के नाम दर्ज थे। एडम को अच्छी तरह याद था उसने सिर्फ बारह बाब लिखे थे। शायद बाद में बारह अबवाब के पंद्रह बना दिए गए हों। उसने सोचा, लेकिन बारह अबवाब के नाम वही थे जो उसने लिखे थे। एक दो लफ्ज़ आगे पीछे था मगर माना वही थे। धड़कते दिल से उसने बारहवें बाब का आखिरी सफ़ा खोला।
और तमाम ग़ुलामों को आज़ाद करवा के बंदा हारा की बेटी एक दिन अपने घोड़े पे सवार निकली जंगल की तरफ़ और फिर ना देखा किसी ज़ीनफ्स ने उसके बाद उसको। शायद वो बादलों के ऊपर चली गई थी या उनके पार जहानों में। उसने कपकपाते हाथों से अगला सफ़ा पलटाया। बाप तेरा अज आदम बिन मोहम्मद। और जब लौटी शहजादी ताशा अपने सफ़र से अपने मुअर्रिख के साथ तो देखा उसने अपने Malaka को अजीब हालत में। एडम ने करंट खा के वो किताब छोड़ दी। यूँ लगता था किसी शय ने अंदर से निकल के उसे डस लिया हो। किताब ज़मीन पे जा गिरी और एडम खौफजदा निगाहों से उसे देखता दूर हटने लगा। Duri Nagara Malayo, Malaya का कांटा। उसने ख्वाब में देखा, एक घना जंगल उसके आसपास था। ऊँचे दरख्त, कीचड़ आलूद ज़मीन और वो तीनों उस पर चलते जा रहे थे। वो आगे था और दो लोग अकब में आते महसूस हो रहे थे। हब्स, गर्मी, पसीना, हर एहसास शदीद था। ख्वाब में भी वो ये जानता था कि यह ख्वाब नहीं है। दफ़तन वो रुका और झुक के गीली सुर्ख मट्टी हथेली पे उठाई। फिर उसे चेहरे और बाजुओं पे मलते हुए सीधा हुआ तो देखा अकब में आती लड़की करीब आ चुकी थी। उसकी कमीज़ जगह जगह से मैली थी और सुनहरे गीले बाल गोल मोल जूड़े में बंधे थे। मुँह पे लगी सुर्ख मट्टी सूख चुकी थी और वो मुँह बना के कह रही थी, क्या बार बार इस मट्टी को खुद पे मलना ज़रूरी है तुआकू? उसने मध्यम मुस्कुराहट के साथ उस लड़की को देखा। जो हमें आता है वो हमेशा हमारी जान बचाएगा। वो हूँ करके मट्टी उठाने झुकी तो उसके अकब में खड़ा नौजवान नज़र आया जो एक दरख्त से पत्ते तोड़ तोड़ के अपने थैले में भर रहा था। एक झटके से वान Fateh की आँख खुली। चंद लम्हे वो चित लेटा रहा, फिर साइड लैंप जलाया। अंधेर कमरे में जर्द रोशनी फैल गई। साथ सोई असरा ज़रा सा किसमिसाई मगर जागी नहीं। Fateh ने वक्त देखा, सुबह के चार बज रहे थे। वो अपने ठंडे एसी वाले कमरे में मौजूद था और उसने माथे को छुआ। वहाँ ना गर्मी थी ना पसीना। फिर यह ख्वाब इतना हकीकी क्यों था? इन ख्वाबों से वो अब थकने लगा था। ये जंगल उसे बार बार नज़र आता था। ख्वाब की जुज़ियात और तफसीलात इतनी गहरी होती कि वो ख्वाब ख्वाब नहीं लगता था। गर्मी और हब्स, जिस्म पे बहता पसीना, हर एहसास शदीद था। उसे दरख्तों के पत्तों की अशकाल और उन पे लगी लकीरें भी याद थीं। इंसानी जहन ख्वाब बुन सकता है, लेकिन इतनी बारीक बीनी से माहौल भी बुन सकता है क्या? ये ख्वाब नहीं थे, ये यादों की तरह थे। लेकिन वो कभी किसी जंगल में कीचड़ आलूद उलझे बालों वाली तालिया के साथ नहीं गया था। तो क्या यह ख्वाब इस बात की अलामत था कि वो और तालिया एक ना ख़त्म होने वाले जंगल में सफ़र कर रहे थे? और उसके साथ ही उसे तालिया याद आई।
Fateh ने अपने खामोश अंधेर कमरे को देखा। यही खामोशी अब उसके नए ऑफिस का हिस्सा भी बन के रह गई थी। एक हफ्ते से वो छुट्टी पे थी और उम्मीद थी कि जल्द आ जाएगी, इसीलिए Fateh को उसका ख्याल तक नहीं आया था। लेकिन कल दोपहर जब वो उसकी मेज़ की अशिया गिरा के उस पर चीख चिल्ला के चली गई थी, तब से वो उसके दिमाग से एक लम्हे के लिए भी महव नहीं हुई थी। दोपहर से रात तक वो उस पर गुस्सा था, शदीद गुस्सा। उसने एक सियासी फ़ैसला किया था और बहालत मजबूरी किया था, मगर वो उसके साथ इतनी बदतमीज़ी से बात करेगी, इस तरह मुश्तइल होकर इस्तीफ़ा दे जाएगी। वान Fateh को रात तक इस बात पे शदीद गुस्सा रहा था और अब सुबह उठते ही वो गुस्सा अफसोस में बदल गया था, गहरे मलाल और गम में। अपने फ़ैसले पे नहीं कि सियासत में हाथ गंदे करने पड़ते थे, सिर्फ इस बात पे कि अब Talia नहीं थी। वो उठा और अपनी अलमारी तक आया। जॉगिंग के लिए कपड़े निकाले तो वो याद आई किस तरह वो सुबह ही सुबह उसकी जॉगिंग से वापसी के इंतज़ार में पोर्च में खड़ी होती थी। ऑफिस के लिए इस्त्री शुदा कोट को देखा तो उस पर फ्लैग पिन नहीं थी। Malaysia के झंडे वाली नन्ही सी पिन वो हमेशा उसके कोट पे लगा देती थी और अगर वो कहीं गिर जाए तो Talia के स्याह बैग से एक और पिन निकल आती थी। उसकी स्याह जम्बील से ज़रूरत की हर शय निकल आती थी, सिर्फ Fateh की ज़रूरत की। खुद अपने लिए वो शायद ही कुछ रखती हो। एक दफ़ा कैंपेन के दौरान उसने यही सवाल Talia से उस वक्त पूछा जब उसने Fateh को फ़ौरन से एनर्जी ड्रिंक निकाल के दी। लड़की, तुम अपने लिए भी कुछ रखती हो या नहीं? सुनहरे जूड़े वाली उसकी चीफ ऑफ स्टाफ बेनियाजी से मुस्कुराई थी। Talia Murad हर तरह के हालात में गुजारा कर सकती है, उसे इन ड्रिंक्स और एनर्जी बार्स की ज़रूरत नहीं होती। या शायद तुम किसी डाइट पे हो। उसने बोतल का ढकना खोलते हुए उस पर चोट की। हम्म, मैंने एक दफ़ा चार दिन एक रेन फॉरेस्ट में गुजारे थे और मैं साथ खाने पीने का कोई सामान नहीं लेके गई थी। तो तुमने वहाँ क्या खाया पिया? ग्रास हॉपर्स खाए और गुस्सा पिया। ओह, तुम ये कह रही हो कि तुम्हें कीड़े मकोड़े खाने आते हैं। जो हमें करना आता है ना सर, वो हमेशा हमारी जान बचाता है। वो कह के अपनी फ़ाइल उठाती आगे बढ़ गई थी। कोट की फ्लैग पिन पे उंगली फेरते हुए वो चौंका। क्या ये उसकी कही बातें थीं जो Fateh के दिमाग में कहीं महफूज हो गई थीं और उसका जहन उनको उल्टा पुल्टा के ख्वाबों की सूरत उसे दिखा रहा था? उसने सर झटका और ट्रैक सूट निकाल के अलमारी बंद की। आज से Talia Murad को मिस करने का दौर शुरू होना था और Fateh बिन रामजल इसके लिए तैयार नहीं था। आरियाना के अलावा उसे किसी को मिस करना नहीं आता था। वो सेलिब्रिटी था, वो नाराज़ होता था। उसे नाराज़ लोगों को मनाना नहीं आता था, उसे लोगों के पीछे जाना नहीं आता था और जो इंसान को करना नहीं आता वो उसकी जान तक ले सकता है।
सुबह Haalim के लॉन पे तुलू हुई तो घास के तिनकों ने धूप की तवक्का में अंगड़ाई लेनी चाहिए, मगर आसमान को बादलों से ढका पाया तो शबनम के बोझ तले कंधे ढलका दिए। किचन की गोल मेज़ पे दातिन नाश्ता चुनती नज़र आ रही थी। एडम गाल तले हथेली रखे खामोश बैठा था। वो रात गेस्ट रूम में ठहर गया था। तालिया पूरा दिन राब्ता ना करने के बाद रात देर से घर आई थी और किसी से बात किए बगैर ऊपर चली गई थी। वो जब तक उससे कुछ कह सुन ना लेता, उसे सुकून ना आता, इसीलिए घर वापस नहीं गया था। ज़्यादा देर नहीं गुजरी जब वो सीढ़ियाँ उतरती दिखाई दी। उसको देख के वो चौंक के सीधा हुआ। दातिन ने भी मेज़ पे बर्तन रखते गौर से उसे देखा। आम दिनों के बरक्स वो आज मुख्तलिफ़ तरीके से तैयार हुई थी। उसने सफ़ेद ट्राउज़र पे ए लाइन सब्ज़ बरसाती नुमा कोट पहन रखा था जिसके पीछे हुड गिरी थी। कमर के गिर्द बेल्ट थी और वो जेबों में हाथ डाले उसके करीब चलती आ रही थी। सुनहरे बाल अब स्याह और छोटे हो चुके थे, इतने छोटे कि गर्दन की हड्डी को बमुश्किल छूते थे। चेहरा संजीदा था। बॉब कट, छोटे बालों और हेयर बैंड की वजह से वो एकदम कम उम्र नज़र आने लगी थी। दातिन ने सर से पैर तक उसे देखा। वो अब कुर्सी खींच के बैठ रही थी। कोई नया कौन? कोई नया किरदार? उसके हुलिये पे सवाल उठाया तो तालिया ने सपाट सी आंखें उठा के उसे देखा। हाँ, वो ही जो मेरा असल है। और चेहरा झुका के दलिए का प्याला अपने करीब किया। यानी अब तुम Talia Murad बन चुकी हो? दातिन ने गहरी सांस ली। नहीं दातिन, ये इस वक्त Talia Murad नहीं है। वो गौर से उसे देख रहा था। ये Talia Murad उस रोज़ बनी थी जब बेसमेंट में हम दोनों को बिठा के उन्होंने अपना किरदार लिखवाया था। वो बॉस लेडी Talia Murad जिसने वान Fateh के पास जॉब के लिए जाना था, जो सब कुछ कर सकती थी। तालिया खामोशी से चम्मच भर भर के दलिया खाने लगी। दातिन ने हैरानी से एडम को देखा। अगर तालिया अभी Talia Murad नहीं है तो क्या है? Haalim। उसने मुस्कुरा के उसके हुलिये की तरफ इशारा किया। दलिए का चम्मच मुंह में रखते हुए तालिया भी मध्यम सा मुस्कुराई। दातिन ने चौंक के दोबारा उसका हुड वाला कोट देखा। नज़र का अंदाज बदला तो वो एकदम उससे प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर लगने लगी। तो अब तुम Haalim हो, इस तब्दीली की वजह? तालिया ने शाने उचकाए। वो बिल्कुल नॉर्मल लग रही थी। कल जब मैं केएल की सड़कों पे बेमकसद फिर रही थी तो मैंने एक सूप कार्ट वाले को देखा। मैं उसके करीब गई तो मुझे कुछ नज़र आया। वो चम्मच दलिए में चलाती दूर खला में देख के कहने लगी। अंदाज दोस्ताना था, वरना एडम को डर था कि अब कितने ही दिन वो बात नहीं करेगी, या अगर बोली तो रूखा फीका गुमसुम अंदाज होगा। मगर वो साफ गोई से अपने दो बेहतरीन दोस्तों को अपनी कैफियत बता रही थी।
मैंने उसके बर्तन में सुर्ख खून भरते देखा, मगर मैं आगे बढ़ गई। थोड़ी देर गुजरी थी जब उसकी चीखों की आवाज़ आई। वो आदमी सड़क क्रॉस करते हुए किसी कार के नीचे आ गया था। उसने गहरी सांस लेकर दलिए का चम्मच मुँह में रखा। वो दोनों खामोशी से उसे देखते रहे जिसकी आँखों में उदासी थी। सात साल पहले जब मैं इस मुल्क में आई थी तो मुझे दूसरों के बारे में सच्चे ख्वाब दिखाई देने लगे थे। लेकिन चंद माह कबल जब मैंने तंगू कामिल के घर काम शुरू किया तो वो ख्वाब कम से कम होते गए क्योंकि मैं उस जादुई सिक्के के करीब थी। मेरी दूसरी सारी हिस्सियात कम होती गईं और सिर्फ एक शह रह गई, उस सिक्के का हुसूल। वरना पहले मैं राह चलते लोगों के बारे में भी कुछ ना कुछ देख लेती थी। सिक्का और ब्रेसलेट जब आया तो मुझे सिर्फ अपने बारे में ख्वाब दिखाई देने लगे। पहले मैं खुद गर्ज हो गई थी और Malaka जाके मुझे सिर्फ अपने सर्वाइवल, अपनी तकलीफ़ का ख्याल रहा था। मगर कल जब मैंने वान Fateh के दफ्तर से इस्तीफ़ा दिया तो जानते हो एडम क्या हुआ? उसने मुस्कुराहट के साथ सिर्फ एडम को देखा। हर चीज़ खाली हो गई। मुस्तकबिल के ख्वाब, माजी के गम और हाल की जद्दोजहद, कुछ भी ना रहा Talia Murad के पास। फ़िक्र करने को कुछ भी ना रहा। और इसीलिए मैंने किसी और का मुस्तकबिल देखा। मुझे मेरी खोई हुई सलाहियत वापस मिली तो मुझे याद आया कि मैं क्या थी। Haalim, आप Haalim थीं। एडम धीरे से बोला तो वो सफ़ेद हेयर बैंड वाली लड़की मुस्कुराई। हाँ, मैं Haalim हूँ, के एल की एक माहिर स्कैम इन्वेस्टिगेटर। जब किसी के साथ फ्रॉड होता है तो वो मेरे पास आता है, मगर मैं सिर्फ उन लोगों के मसले हल करती थी जिनके मसले मैंने खुद पैदा किए होते थे। और अब आप लोगों के असल मसले हल करना चाहती हैं। हाँ, जानते हो मैंने Haalim वाला फ़ोन चेक किया तो दो तीन माह की अनगिनत मसले और केसेस नज़र आए और मुझे अपनी ज़िंदगी का मकसद मिल गया है। आज से मुझे अपने पहले केस पे काम करना है। फिर वो खामोश होकर दलिया खाने लगी। तो दातिन ने भवें भींच के उसे देखा। तुम ठीक हो? वान Fateh से अलग होने की तलखी और Fateh पे मुझे बहुत गुस्सा है। उन्होंने मुझे दुख दिया है, मेरे आइडियलिज्म और फैनडम के बुलबुले को तोड़ा है। मगर दातिन, वो मुस्कुरा के दातिन की तरफ चेहरा मोड़ के बोली, मैंने पिछला डेढ़ माह इस दुनिया में और चार माह Malaka में उनके साथ गुजारे हैं। और जानती हो उन्होंने मुझे क्या सिखाया है?
किसी एक बुरे तजुर्बे को लेकर मायूस ना हो जाना और गिरने के बाद हंस के दोबारा उठ खड़े होना। एडम ने जवाब दिया था। उनसे मेरी सारी शिकायतें, सारे गिले एक तरफ, लेकिन उनसे अलग हो जाने का मतलब ये नहीं है कि तालिया सर मुंह लपेट के बैठ जाएगी। हरगिज़ नहीं, तालिया अपना काम करती रहेगी। ये उन्होंने ही मुझे सिखाया है। और उदास मुस्कुराहट के साथ सर झुका के दलिया खाने लगी। कितने ही लम्हे खामोशी से गुजर गए। चैतालिया, वो दुख से उसे देख के बोला, हम आपके साथ हैं, आपके हर गम से आपको निकालने के लिए। वो हल्का सा मुस्कुराई और आंखें उठाईं। कोई किसी को किसी गम से नहीं निकाल सकता एडम, इंसान को हर चीज़ से खुद ही निकलना होता है। नाश्ते की मेज़ पे खामोशी छा गई। वो चुपचाप दलिया खाती रही और दोनों उसे देखते रहे। फिर दातिन खंकारी, तो पहला क्लाइंट कौन है Haalim का? तालिया ने नैपकिन से लब थपथपाए और हाथ पोंछती उठ खड़ी हुई। पहला क्लाइंट एडम बिन मोहम्मद है, जिसको साइमन फॉस्टर नामी सहाफ़ी ने धोखा दिया है। मैंने साइमन फॉस्टर से अपॉइंटमेंट ली है और आज शाम हम उसके पास जा रहे हैं। तुम घर जाके अपने काम करो, शाम को मैं तुम्हें उसकी ऑफिस बिल्डिंग में मिलूंगी। एडम का मुंह बेयकीनी से खुल गया था। सब्ज़ बरसाती वाली लड़की अब अपने मोबाइल पे कुछ देखती दरवाजे की तरफ बढ़ गई थी। उसको बैंक जाना था, कुछ बिल्स अदा करने थे, कुछ ख़रीदारी करनी थी। गर्ज़ वो अपनी ज़िंदगी में वापस आ चुकी थी, वान Fateh के बग़ैर वाली ज़िंदगी में। Fateh को मिस करने का वक्त आज से शुरू होना था। उसे लोगों को मिस करने की आदत नहीं थी, मगर उसे मिस करने का फ़न आता था और जो उसे करना आता था वो उसकी जान बचाए रख सकता था। अलबत्ता दिल की कोई गारंटी न थी। बीएन चेयरमैन के ऑफिस में उस वक्त काफ़ी लोग मौजूद थे। कैमरामैन अपने कैमरे एडजस्ट कर रहे थे, दीगर अमला लाइटिंग सेट कर रहा था और एंकर मोहित अपने नोट्स पढ़ रहा था। मेज़ के उस पार बैठा Fateh ऐनक लगाए, चेहरा झुकाए अपने फ़ोन पे मसरूफ़ था। दफ़तन डायरेक्टर ने ब्रेक के बाद वापस आने का ऐलान किया तो Fateh ने ऐनक उतार के मेज़ पे रख दी और चेहरे पे मुस्कुराहट वापस ले आया। मोहित ने भी टाई दुरुस्त की और इंटरव्यू का दूसरा हिस्सा शुरू किया। Fateh साहब, अभी तक हम आपसे चेयरमैन बनने के बाद दरपेश चैलेंजेस की बात कर रहे थे। अब हम एक उस सवाल की तरफ आते हैं जो आपके सपोर्टर्स और नाक़िदीन के जहन में है। मोहित पेशा वराना मुस्कुराहट के साथ पूछ रहा था। दोनों के दरमियान Fateh की ऑफिस टेबल हायल थी। आपने बबांगे दोहल कहा था कि आप किसी मारूफन करप्ट आदमी को पार्टी में नहीं लेंगे, लेकिन चेयरमैन बनते ही आपने हशाम जर्जीस जैसे लोगों को अपने साथ शामिल कर लिया।
अपनी ऊंची कुर्सी पे बैठे Fateh ने मुस्कुरा के सर झटका। सुरमई सूट में मलबूस, बाल दाएं जानिब जमाए, साफ रंगत और वजीह शख्सियत वाला चेयरमैन मुतमईन नज़र आ रहा था। मोहित, जब मैं छोटा था तो मुझे अपने वालिद की कुछ बातें बहुत बुरी लगती थीं और मैं कहता था कि मैं कभी ऐसा काम नहीं करूँगा, लेकिन जब मैं ख़ुद बाप बना तो मैंने अपने आप को वही करते पाया जो मेरे वालिद किया करते थे, और मैंने तब जाना कि इंसान बहुत सी बातें ना तजुर्बाकारी के बाइस कहता है जो बाद में गलत साबित हो जाती हैं। अब सूरत हाल को डील करने के दो तरीक़े हैं, या तो मैं अपनी बात से मुकर जाऊं कि मेरा वो मतलब नहीं था, या फिर। उसने गहरी सांस ली। कैमरामैन उसके चेहरे की करीब से अक्सबंदी कर रहा था। या फिर आप साफ गोई से इस बात को तस्लीम कर लें कि आपने जज्बात में एक ऐसी बात कह दी जिसकी हकीकत आप वक्त नहीं जानते थे। इंसान हर पल ग्रो करता है, कुछ सीखता है। मैं जब चेयरमैन बना तो मैंने जाना कि चेयरमैन अपनी पार्टी का बाप होता है और बाप को बाज़ फैसले मजबूरी में करने पड़ते हैं जिनकी मसलहत औलाद को बरसों बाद समझ आती है। बाप अपनी अना को मुकद्दम नहीं रखता कि अगर मैं अपनी बात से फिरा तो मेरी नाक कट जाएगी। बाप अपनी औलाद की बेहतरी को अपनी अना पे तरजीह देता है, भले उसकी नाक कट जाए, भले लोग तनकीद करें, मगर उसे अपनी औलाद के मुस्तकबिल के लिए बेहतर फ़ैसला करना होता है। मोहित के चेहरे से लगता था वो किसी मुतनाज़ा जवाब की तवक्को कर रहा है, मगर Fateh रामज़ल बड़े सादा अंदाज में कह रहा था। जब मैंने सूफिया रहमान के साथ एक स्टेज पे खड़े होकर ये ऐलान किया था कि मैं किसी करप्ट आदमी को अपने साथ शामिल नहीं करूँगा, तो मैं वान Fateh बन के कह रहा था। सियासत में हम ऐसे बयान दे दिया करते हैं, लेकिन चेयरमैन बनने के बाद मेरे ऊपर एक ज़िम्मेदारी आयद हो गई। मैं अब सिर्फ वान Fateh नहीं हूँ, मैं अपनी पार्टी की अगले इलेक्शन में जीत या हार का ज़िम्मेदार हूँ। ठीक है, मान लिया वो नातजुर्बेकारी में दिया गया एक सियासी बयान था और मारूफन करप्ट लोगों को अपने साथ शामिल करना आपकी सियासी मजबूरी है, क्योंकि ये बात दुरुस्त है कि सबा में जिरजीस साहब को साथ मिलाए बगैर कोई इलेक्शन नहीं जीत सकता। वो जितने भी करप्ट हो जाएं, सबा के लोग हमेशा उनको वोट देते हैं। वहाँ से आपको कम अज़ कम भी बीस सीटें मिल जाएंगी और ये बीस सीटें आपको वज़ीर आज़म बनवा सकती हैं। लेकिन मोहित रुका और दोबारा से खंकारा। लेकिन Fateh साहब, क्या जिरजीस जैसे लोगों को अपने साथ मिला के आप माशरे में वो बेहतरी ला सकेंगे जिसके आपने अवाम से वादे किए थे? क्या ये लोग आपको ये सब करने देंगे? क्योंकि अगर इंसाफ आ गया तो ये खुद जेल जाएंगे।
देखो, पहली बात मोहित, जर्जीस पे कोई भी करप्शन केस साबित नहीं हुआ। इस बात पे मोहित ने बुरा सा मुंह बनाया मगर उसने बात जारी रखी। और ये मेरी नहीं, सूफिया रहमान की हुकूमत है। अगर जिरजीस करप्ट है तो उसे गिरफ़्तार करें और उस पर मुकदमा चलाएं। सूफिया साहिबा आए रोज़ कह रही हैं कि Fateh ने करप्ट लोगों को शामिल कर लिया है, तो वज़ीर आज़म साहिबा उसको जेल में क्यों नहीं डालती? जिरजीस को लेने का ये मतलब नहीं है कि मैं हर एक को पार्टी में ले लूँगा। मैं सूफिया रहमान जैसे लोगों को नहीं ले सकता जो इतने करप्ट हों कि उनका नाम हांगकांग पेपर्स में हो। सर, हांगकांग पेपर्स तो एक रोज़ अखबार की जीनत बने और अगले रोज़ गायब हो गए। किसी को वो याद भी नहीं। साइमन फॉस्टर के नाम की वजह से पहले रोज़ अखबार बिका और फिर दूसरी खबरों ने इस खबर को दबा दिया। अब तो कोई सूफिया रहमान साहिबा से उनकी ऑफ शोर कंपनी के बारे में सवाल भी नहीं पूछता। इसलिए हांगकांग पेपर्स को तो आप रहने दें। मेरा सवाल ये है कि चलें जिरजीस की आप बुराई नहीं करेंगे क्योंकि अब वो आपकी टीम का हिस्सा है, लेकिन Fateh साहब, इस तरह के ग्रे सियासतदानों को लेकर क्या आप माशरे में तब्दीली ला सकते हैं? मोहित, यहाँ हर शख्स ग्रे है। यकीन करो मुझे आज तक वो स्नो वाइट सियासतदान नहीं मिला जिसकी मीडिया को तलाश रहती है। मैं ऐसे सियासतदान कहाँ से लाऊं? शरीफ लोग सियासत में आते नहीं हैं और जो आते हैं मुखालिफ उन पे कीचड़ उछाल उछाल के उनको दागदार कर देते हैं। जो सियासतदान इस मुल्क में बचे हैं मुझे उन्हीं के साथ गुजारा करना पड़ेगा। अब तुम मुझे एक बात बताओ, एक सियासतदान का काम क्या होता है? सॉरी सर, मोहित को समझ ना आया। मेरी पार्टी के मेंबर्स जब इलेक्शन जीत के पार्लियामेंट में जाएंगे तो उनका काम क्या होगा? सड़कें बनाना, अपने हलके में स्कूल खोलना, अस्पताल बनाना, लोगों की गुर्बत करना, ये सब? उसने खुद ही नफ़ी में सर हिलाया। हरगिज़ नहीं। मेंबर पार्लियामेंट का काम घर घर जाके मसले हल करना या सड़कों की मरम्मत करना या नौकरियां देना नहीं होता। मेरी बात गौर से सुनो, ये इदारों का काम होता है। मेंबर पार्लियामेंट का काम सिर्फ एक होता है, लेजिस्लेशन करना, कानून बनाना, पॉलिसी बनाना। हमने इलेक्शन जीत के हर हलके में स्कूल नहीं खोलने, हमने तालीम के लिए ऐसे नए कवानीन बनाने हैं जिनकी वजह से एजुकेशन का इदारा ख़ुद पुराने स्कूलों को बेहतर करे और ख़ुद नए स्कूल खोले। मेंबर पार्लियामेंट ने एक एक अस्पताल जाके अमले पे छापे नहीं मारने होते। उसका काम सेहत के ऐसे कवानीन बनाना है जो महकमा सेहत ख़ुद आगे हर अस्पताल में नाफिज करे। मुझे पार्लियामेंट में कोई भी नया कानून पास करवाने के लिए दो तिहाई लोगों की हिमायत चाहिए। अगर मेरे पास कसीर तादाद में पार्लिमानी मेंबरान नहीं होंगे तो मैं नए कवानीन कैसे पास करवाऊँगा? अब मुझे बताओ मोहित, पावर पॉलिटिक्स में ये जोड़ तोड़ किए बगैर मैं मुल्क में बेहतरी कैसे ला सकता हूँ?
ओके सर, मगर मेरा सवाल अब भी वही है कि क्या जिर्जीज जैसे लोग आपको करप्शन के ख़िलाफ़ कवानीन बनाने देंगे? क्योंकि ऐसी सूरत में वो ख़ुद कल पकड़े जाएंगे। मुझे ये रिस्क लेना पड़ेगा, क्योंकि दूसरा ऑप्शन मेरे पास ये है कि मैं सिर्फ पारसा लोगों को साथ रखूं और अगले पचास साल तक बस इलेक्शन ही लड़ता रहूं। ना मैं पावर में आऊँगा, ना मैं कोई बेहतरी ला सकूँगा। बस सूफिया रहमान जैसे लोग पावर में रहेंगे और कोई अच्छे कवानीन नहीं बनाएंगे। अब आप बताएं, एक बाप अपनी औलाद के लिए किस ऑप्शन को बेहतर समझेगा? वो इंटरव्यू उस वक्त लॉबी में नस्ब टीवी स्क्रीन पे दिखाया जा रहा था। सामने रिसेप्शन बना था और लोग आ जा रहे थे। एक जानिब सोफे पे बैठे तालिया और एडम गर्दनें उठाए स्क्रीन को देख रहे थे। एडम चेक वाली शर्ट में मलबूस कलाई के कफ बंद किए आगे होके बैठा बार बार तालिया का चेहरा देखता था। वो बिना तासुर था। वान Fateh गलत नहीं कह रहे, दफ़तन वो खंकारा। उन्होंने अपने ख्वाब के ऊपर समझौता नहीं किया, ख्वाब के लिए समझौता किया है। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो वो कभी पावर में नहीं आ सकते। तालिया ने गर्दन मोड़ के संजीदगी से उसे देखा। एडम, मैंने जब उनको खरी खरी सुनाई थी तो इसलिए नहीं कि मैं बहुत सेल्फ राइचुअस हूँ। मैं ख़ुद क्या थी, मुझे Fateh को इलेक्शन जितवाने के लिए क्या क्या करना पड़ा, अशर से पैसे लेने पड़े, कितने स्टंट करने पड़े, तुम वो सब जानते हो। लेकिन अगर मैं ये सब करूँ तो बनता है, Fateh ये करे तो नहीं बनता। मुझे भी मालूम है कि जो उन्होंने किया वो वक्त की ज़रूरत था, और मैं भी उनको यही मशवरा देती अगर उन्होंने इतने बड़े बोल ना बोले होते। उन्होंने जिर्जीस से हाथ मिलाया, ये गलत नहीं है। उन्होंने कदीम Malaka में मुझे भी दूसरा और तीसरा मौका दिया था। वो चोरों को सुधरने का मौका देने पे यकीन रखते हैं। बात यह है कि उन्होंने अपने अहद की पासदारी नहीं की। इंसान का कौल उसका बॉन्ड होता है। वो लीडर हैं, उनसे तवक़्क़ात ज़्यादा हैं। अपने कौल से फिर के उन्होंने ख़ुद को एक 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 इंसान साबित किया है और बस। एडम ने मुस्कुरा के कहा तो वो जो लफ्ज़ ढूंढ रही थी चंद लम्हे कुछ बोल ही ना सकी। चैतालिया, वो इंसान है और वो पूरी कौम के सामने ये तस्लीम कर रहे हैं कि उन्होंने सियासी शोला बयानी में एक नामुमकिन वादा कर लिया था। जिर्जीस को लेना अखलाकी तौर पे गलत था, सियासी तौर पे नहीं। गलत उनका नामुमकिन वादा करना था, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया। इससे ज़्यादा आप एक सियासतदान से किस चीज़ की तवक्को करती हैं? तालिया ने तुंदही से उसे घूरा। मैं उनको परफेक्ट समझती थी एडम। मैंने उनके लिए इतना काम किया, ख़ुद को लाइमलाइट में भी ले आई। अब इस अखबार के दफ्तर में चलते फिरते सब लोग मुझे पहचानते हैं और मैं सोच रही हूँ क्या ये सब इतना मायने रखता था कि मैं इतनी कोशिशें करती। अभी वो कह ही रही थी कि स्क्रीन पे नज़र आते मोहित ने अगला सवाल झाड़ा।
सुना है आपकी कैंपेन मैनेजर Talia Murad ने जिरजीस साहब की शमूलियत पे एहतजाजन इस्तीफ़ा दे दिया है। क्या ये बात दुरुस्त है कि इस फैसले से पार्टी वाले भी नाराज़ हैं? तालिया का सांस थम गया। वो दम साधे स्क्रीन को देखने लगी। कैमरे ने Fateh का चेहरा दिखाया। Talia Murad, उसने धीरे से हंस के सर झटका। तालिया मेरी कैंपेन मैनेजर थी। उसका कॉन्ट्रैक्ट इलेक्शन तक था और हम सबकी ख्वाहिश थी कि वो उसके बाद भी काम करती, लेकिन कैंपेन ने उसे बहुत थका दिया था। You know, burnt out syndrome. इसलिए वो फ़िलहाल छुट्टी पे चली गई है और जैसे ही वो वापस आएगी आप उसको हमारे साथ ही पाएंगे। इसमें कुछ ऐसा गैर मामूली नहीं है। ज़रा से शाने भी उचकाए। तालिया पलक झपके बिना स्क्रीन को देख रही थी। वो कवर कर रहा था या उसे वापस बुला रहा था? एक और सवाल। मोहित के ऊपर कैमरा आया तो वो मुस्कुरा के पूछने लगा। अच्छा, एंकर एक आखिरी सवाल अपनी पिटारी में ऐसा रखता है जिसके बारे में सामने बैठे मेहमान को गुमान भी नहीं होता। इस सवाल का मकसद मेहमान को हैरान करना या गुस्सा दिलाना होता है। दोनों सूरतों में मेहमान अपनी मसनूई मुस्कुराहट वाले खोल को चटा देने पे मजबूर हो जाता है और उसका जो नेचुरल रद्द अमल सामने आता है वो बाद अज़ां मशहूर हो जाता है। यूट्यूब पे उसके क्लिप्स चलते हैं और प्रोग्राम की रेटिंग बढ़ती है। Fateh साहब, मुसद्दिका ज़राए से ख़बर मिली है कि आपकी साबिका कैंपेन मैनेजर Talia Murad के ख़िलाफ़ प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट तफ्तीश कर रहा है, ग़ालिबन किसी फ़्रॉड वगैरह के सिलसिले में। आप इस पे कमेंट करना चाहेंगे? चेयरमैन की कुर्सी पे बैठा वजीह सूरत मर्द लम्हे भर को चुप रह गया। वो हैरान हुआ था। सवाल गैर मुतवक्का था। अलबत्ता उसने सिर्फ अबरू इकट्ठे किए और अचंभे से मोहित को देखा। मुझे इस बारे में कुछ मालूम नहीं है, मगर आप लोग पर का परिंदा बना दिया करते हैं। I am sure ये कोई गलत फहमी होगी, क्योंकि Talia Murad एक बहुत काबिल भरोसा, क्रेडिबल और मुअज़्ज़ज़ ख़ातून हैं और अमूमन ऐसी ख़वातीन जब सियासत में आती हैं तो उनको इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया जाता है। अगर तालिया के साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो यकीनन हुकूमती पार्टी उनको टारगेट कर रही है। एतमाद से जवाब आया। सिवाय हैरानी के उसके चेहरे पे कोई ऐसा तासुर न था, न बद-एतमादी न परेशानी। वो उसे देख के रह गई। तो Fateh के साथ काम ने मुझे Duri Nagara Malayo यानी Malaysia का कौमी कांटा बना दिया है, वो कर्ब से बोली थी। मैं तो Bangga Raya Malayo थी एडम। ये लोग अब मुझ पे ऐसे कीचड़ उछालेंगे।
कुछ नहीं होगा चैतालिया। और साइमन? उसने एकदम खंकार के तवज्जो राहदारी की तरफ मबजूल करवाई तो वो चौंकी। गर्दन मोड़ के देखा तो सामने तवील रहदारी में साइमन फॉस्टर दो अफराद के हमरा खड़ा कुछ कागजात देख रहा था। तालिया ने गहरी सांस लेके खुद को नॉर्मल किया और उठी। एडम भी साथ ही उठा। अब हम क्या कहेंगे साइमन को? वो तो मुझे कुछ समझता ही नहीं है। अपनी स्टोरी का क्रेडिट मुझे कैसे देगा? एडम को यही बात समझ नहीं आ रहा था कि तालिया उसे कैसे धमकाएगी या ब्लैकमेल करेगी और वो आवाम के सामने अपनी चोरी का एतराफ़ करने पर मजबूर हो जाए और एडम से माफ़ी मांगे। बहुत आसान। वो होठ को सर के ऊपर करते हुए हतमी लहजे में बोली, हम साइमन फॉस्टर को उसकी औकात याद दिला देंगे, मेरे साथ आओ। उसके जारहाना अंदाज ने एडम के अंदर नई रूह फूंक दी। वो तेज़ी से उसके पीछे लपका। साइमन के करीब जाते हुए ढेरों इश्तियाल अंदर उबलने लगा था। वो दोनों उसके करीब आए तो साइमन ने साथ मौजूद अफराद को जाने का कह दिया और संजीदगी से उन दोनों को देखा और फिर हल्का सा मुस्कुराया। ओह एडम, कैसे हो तुम? फिर उसे नज़रअंदाज करके तालिया को देखा। चैतालिया, आप कैसी हैं? बहुत अच्छी कैंपेन चलाई आपने Fateh रामजल की। वो खुश दिली से अंग्रेज़ी में गोया हुआ। एडम ने मुट्ठियाँ भींच ली और कुछ कहने ही लगा था कि ओह साइमन, मैं तो ख़ुद आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। आपकी स्टोरीज़ तो हम जैसे लोगों का सच का साथ देने की हिम्मत देती हैं, और वो हांगकांग पेपर्स वाली स्टोरी तो बहुत ज़बरदस्त थी। वो अपने दोनों हाथ बाहम मिलाए किसी फ़ैन गर्ल की तरह मरूब होके कह रही थी। एडम के कंधे ढीले पड़ गए, मुंह खुल गया, बेयकीनी से उसे देखा। आप मुझे शर्मिंदा कर रही हैं चैतालिया, साइमन तफाखुर से मुस्कुराया। और आपको पता है, एडम मेरा दोस्त है और मैं सबसे ज़्यादा आपकी शुक्रगुजार इसलिए हूँ कि आपने अपने सोर्स को मख्फी रखा। राजदाराना अंदाज में एडम की तरफ इशारा किया और आवाज़ धीमी की। प्लीज़ आप इसका नाम राज में रखिएगा, वरना हर कोई आपकी तरह निडर नहीं होता कि बारसूख अफराद से लड़ाई मोल ले। एडम तो वैसे ही बहुत डरपोक है, अब भी डर रहा था कि कहीं साइमन साहब मेरा नाम ना बता दें किसी को। मैंने सोचा इसको साथ ले आऊं और तसल्ली करवा दूं कि आप इसका नाम नहीं लेंगे। वो तीनों राहदारी में आमने सामने खड़े थे और एडम अब बस तालिया को घूरे जा रहा था। ओहो, फिक्र की तो कोई बात ही नहीं। एडम ने जिस तरह राजदारी से मवाद मेरे हवाले किया था, मैं इसका एतमाद तोड़ने का सोच भी नहीं सकता। एडम, तुम फिक्र ना करो। साइमन ने बड़े भाइयों वाले अंदाज में एडम के शाने पे हाथ रखा। तुम्हारा नाम कहीं नहीं आएगा, ये मेरा वादा है।
और सारे झगड़े इस नाम के ही तो थे। वो इतना शशदर था कि कुछ कह ही ना सका, बस सर हिला दिया। अच्छा साइमन, एक और बात, वो ज़रा तशवीश से बोली। आपने जो दस नाम लीक किए वो अब अपनी अहमियत खो रहे हैं। मैं सोच रही थी कि तकरीबन डेढ़ लाख ईमेल्स जो एडम के पास हैं, हमें उन सबसे मज़ीद नाम लेकर लीक करना चाहिए बमे सबूत के, ताकि ये स्टोरी ज़्यादा मशहूर हो। हाँ बिल्कुल, मैं भी यही चाहता हूँ और मैं एडम से इसी सिलसिले में कांटेक्ट करना चाहता था, मगर मसरूफियत के बायस कर नहीं सका। मसरूफियत या शर्मिंदगी के बायस? एडम तुंद ही से उसे देख के रह गया। मगर साइमन, इस दफ़ा हम उन्हें सिर्फ एक न्यूज़ स्टोरी के तौर पे नहीं छापेंगे, क्योंकि अब आप दोनों के पास मेरे जैसी सियासी स्ट्रेटजिस्ट मौजूद है। वो मुस्कुरा के कह रही थी। हम इन नामों को भरपूर मंसूबाबंदी से लॉन्च करेंगे और बेफिक्र रहें, मैं फ़ीस नहीं लूँगी। मगर मेरी सिर्फ एक शर्त है कि मेरे दोस्त का नाम राज रहेगा। मीडिया पे हर जगह आपका ही नाम होना चाहिए। ऑफ कोर्स, बिल्कुल फ़िक्र ना कीजिए, वो खुश दिली से बोला। तो क्या स्ट्रैटेजी है आपके जहन में? साथ ही उसने कलाई पे बंधी घड़ी देखी, वो गालिबन कहीं जाने के लिए लेट हो रहा था। आपके पास वक्त कम है, सो फ़िलहाल हम एक ट्विटर हैंडल से आगाज़ करते हैं। तालिया ने उसके सेलफ़ोन की तरफ इशारा किया। मैंने आपको एक नए हैंडल का लिंक डीएम किया है, आप उसको अपने ट्विटर से शेयर कर दें ताकि लोग उसकी तरफ मुतवज्जा हों। साइमन ने फ़ोन निकाला और स्क्रीन रोशन की, फिर अबरू उठा के उसे देखा। दी हांगकांग पेपर्स, वाह! वो अब स्क्रीन को ऊपर करता उस नए हैंडल को देख रहा था। हम इस हैंडल के ज़रिए एक हाइप बनाएंगे और फिर वेबसाइट लॉन्च कर देंगे। मज़ीद नाम कमिंग सून हैं कि जैसी खबरें लगाएंगे, और जब तक हम लोगों की तवज्जो घेरने में कामयाब हो जाएंगे, एडम मज़ीद नाम निकाल चुका होगा। हम आहिस्ता आहिस्ता नाम देते जाएंगे ताकि ये खबर मर ना जाए, बल्कि लोगों को इंतज़ार रहे। शर्त सिर्फ ये है कि फ्रंट पे आप होंगे और बैक पे मैं और एडम। वो मतानत से उसे समझा रही थी और साइमन ताईदी अंदाज में सर हिला रहा था। अगर ये खबर बैनुल अक़वामी लेवल पर उठाई जाए तो साइमन आप किसी इंटरनेशनल अवार्ड के लिए नामज़द हो सकते हैं, लेकिन ये सिर्फ तब होगा जब हम इसकी प्रमोशन दुरुस्त तरीके से करें। वो मुस्कुरा के कह रही थी और एडम खून के घूंट पी रहा था। एक दफ़ा बंगाराया मलाया का आखिरी बाब लिखना नसीब हो मुझे, ऐसे शानदार तरीके से शहज़ादी ताशा का अंजाम लिखूंगा कि याद करेंगी।
मुझे नहीं मालूम था कि आप साइमन की भी फ़ैन हैं। बाहर कार की तरफ जाते हुए वो खफगी से बोला। तुम्हें लगा था मैं उसको डराऊं धमकाऊंगी या ब्लैकमेल करूंगी? वो संजीदा शक्ल बनाए चलती जा रही थी। साइमन से मुलाकात ख़त्म हुई तो Fateh के इंटरव्यू के बाद वाले तासुरात चेहरे पे छा गए थे। तो हम और किस लिए गए थे वहाँ? एडम बिन मोहम्मद। वो उसकी तरफ घूमी और आंखों की पुतलियां सिकोड़ के गौर से उसे देखा। मैं लोगों को ब्लैकमेल नहीं करती, ना उनको डराती धमकाती हूँ। क्या तुम अभी तक तालिया को नहीं जानते? मैं लोगों को सिर्फ लालच देती हूँ, सुनहरे मुस्तकबिल का लालच। एक con artist लोगों से कॉन्फिडेंस गेम खेलता है। वो जिस चीज़ पे सबसे ज़्यादा एतमाद करते हैं वो उसी को इस्तेमाल करता है। जानते हो इंसान को सबसे ज़्यादा एतमाद किस चीज़ पे होता है? किस पे? अपने ख्वाबों के पूरा होने पे। हम सबको लगता है कि एक दिन हम बहुत अमीर हो जाएंगे या बहुत खूबसूरत हो जाएंगे या गुनाह माफ़ करवा के जन्नत में चले जाएंगे या जो कैरियर चाहते हैं वो बना लेंगे। ख्वाबों के लिए कोई मेहनत करे या ना करे, ये उम्मीद अक्सर इंसानों को होती है कि एक दिन वो सब कुछ पा लेंगे। con artist सिर्फ टारगेट के ख्वाबों को पूरा करने की सूरत निकाल के देता है। और साइमन का सबसे बड़ा ख्वाब क्या है? आपको पता होगा, आप उसकी फ़ैन हैं। वो हनूज़ नाराज़ था। वही जो तुम्हारा और हर सहाफ़ी का ख्वाब होता है कि एक दिन उसकी कोई स्टोरी इतनी मशहूर हो कि वो उसे बैनुल अक़वामी अवार्ड्स जितवाए। ख्वाब इंसान का ब्लाइंड स्पॉट होते हैं और वो उनके लिए हर ख़तरा मोल ले लेता है। साइमन भी लेगा। तो हम साइमन को कौन कर रहे हैं? वो अचंभे से उसे देख रहा था। दोनों पार्किंग एरिया में खड़े थे। आसमान बादलों से ढका था और वहाँ छाया सी थी। जो हमें करना आता है वही हमारी जान बचाए रखता है एडम, और तालिया को सिर्फ लोगों को कौन करना आता है। ऐसे है तो ऐसे ही सही। कंधे उचका के वो कार की तरफ बढ़ गई। एडम को ड्रॉप करने तक वो उसको अपने प्लान से आगाह करती आई थी। वो खामोशी से सुनता रहा। मैं आपसे एक और बात भी कहना चाहता हूँ, वो मौजू से हट के कहने लगा। प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट और हुकूमती पार्टी ने आपको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया है। वो आपको Duri Nagara Malayo के तौर पर पेश कर रहे हैं। मलाया का कौमी कांटा, सारी कौम का कांटा। मगर नहीं चैतालिया, वो मुस्कुरा के उसे दे, देख के बोला, आप बंगाराया मलायो थीं, मलाया का फूल, और वही रहेंगी। मलाया का कांटा सूफिया रहमान जैसे लोग हैं और हमें अपने मुल्क को उनसे आज़ाद कराना है। मुस्कुरा के कहते वो कार का दरवाज़ा खोलने लगा। उसका घर आ गया था। थोड़ी देर बाद वो अपने बरामदे के स्टेप पे तन्हा बैठा था। बागीचे पे बादलों की छाया थी क्योंकि आज सूरज ने सारे शहर से पर्दा कर रखा था। मुर्गी और उसके चूज़े जाने कहाँ गुम थे। माँ ने बताया था कि रात को बिल्ली एक चूज़ा उठाकर ले गई थी, इसलिए आज मुर्गी अपने बच्चों के साथ कहीं छुपी बैठी थी। एडम ने एक नज़र अपने अतराफ़ में फैले खूबसूरत मंज़र को देखा और फिर घुटनों पे रखे कागज़ों को। फिर उसने कलम खोला और पहले सफ़े पे जली हरूफ में लिखने लगा, Duri Nagara Malayo अज़ एडम बिन मोहम्मद। एक किताब उसने कदीम Malaka में लिखी थी, एक किताब वो अब लिखने जा रहा था। पहली का नाम उसने एक मुअर्रिख के बस्ते में रखे कागजात से चुराया था, दूसरी का नाम उसने चैतालिया की गुफ्तगू से चुराया था, क्योंकि राइटर्स बेहतरीन चोर होते हैं।